देखो, एडिटिंग सिखाने से पहले मैं आपको एक बार डिफरेंस दिखा देता हूँ कि किस तरीके से उस क्रिएटर ने वो वीडियो एडिट करी थी जिनकी वीडियोस को हम एडिट कर रहे हैं, और किस तरीके से उसको फिर हमने एडिट किया। पहली क्लिप जो उन्होंने एडिट कर रखी थी, अब वो देख लो।
विशाल भाई, विशाल भाई, विशाल यार कहाँ था तू तीन चार दिन पहले? पता है तीन चार दिनों में क्या हो गया?
पता नहीं यार तीन चार दिन में क्या हो गया, पर मेरे साथ तीन चार दिन में कुछ ठीक नहीं हो रहा। अजीब अजीब सी बातें करी है ट्विंकल तीन चार दिन से।
ट्विंकल? अबे ट्विंकल की तो तीन चार दिन पहले एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है।
तू पागल है क्या? तीन चार दिन से वो मेरे साथ है।
पागल मैं नहीं, तू हो चुका है। तुझे नहीं पता कि उसकी तीन चार दिन पहले एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है।
हैं? ये क्या कह रहा है तू? अगर तू ये सब सच कह रहा है तो यार मैं तीन चार दिन से किसके साथ था?
दूसरी जो क्लिप है ये हमने एडिट किया है और ये आप देख लो कि किस तरीके की फील आपको इसमें आती है।
विशाल यार तू तीन चार दिनों से कहाँ था?
तीन चार दिन से मेरे साथ कुछ ठीक नहीं हो रहा यार। ट्विंकल पता नहीं यार तीन चार दिन से कैसी अजीब सी बातें कर रही है।
अबे ट्विंकल की तो तीन चार दिन पहले डेथ हो चुकी है।
अबे नहीं यार, तीन चार दिन से वो मेरे साथ है और अजीब सी बातें कर रही है।
तुझे नहीं पता कि उसकी तीन चार दिन पहले एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है।
हैं? ये क्या कह रहा है तू? अगर तू सब कुछ सच कह रहा है तो तीन चार दिन से मैं किसके साथ था?
अगर तो आपको ये दूसरी क्लिप अच्छी लगी है तो आपको ये एडिटिंग का tutorial भी काफ़ी अच्छा लगेगा। जो भी आपकी वीडियो का नाम है वो आप नाम डाल सकते हैं अपनी वीडियो का यहाँ पे। इसको सिर्फ कुछ नहीं करना, सिर्फ ओके कर देना। उसके बाद जो पहला सीन है आपका, जिसके अंदर पहले सीन के सारी फुटेज है, वो फुटेजेस हम इंपोर्ट कर लेते हैं। सारी एक साथ नहीं करेंगे, पहले सीन की करेंगे, क्योंकि अभी हम सिर्फ पहला सीन एडिट करने वाले हैं। सारी फुटेज एक साथ डाल दोगे तो देखो आपका सॉफ्टवेयर भी थोड़ा हैंग होगा और क्या होता है कि कंफ्यूज भी ज़्यादा हो जाता है बंदा एडिट करते हुए। अब इन सारी क्लिप्स में से आपको सबसे पहले ये देखना है कि कौन-कौन सी क्लिप्स आपकी एक्स्ट्रा है। जो भी आपकी एक्स्ट्रा क्लिप्स है या जिसमें भी आपके फंबल्स हुए थे, वो सारी फुटेज आपको यहाँ से सॉफ्टवेयर में से डिलीट मारनी है। और उसके बाद जो सेकंड स्टेप है, जितने भी सारी क्लिप्स के अंदर आपके डायलॉग्स हैं, उन डायलॉग्स से पहले स्टार्ट होने से पहले जो आपका ये होता है कि वन टू थ्री एक्शन स्टार्ट, वो ये सारा एक्शन स्टार्ट तक का सारा सीन आपको कट करना है हर एक क्लिप्स में से, ताकि जो आपकी फुटेज है वो कम से कम आपको देखनी पड़े एडिटिंग के लिए। अब ये देखो, ये हमारा ओपनिंग सीन है यहाँ पे इनकी क्लिप्स में कि विशाल सीधा चलता हुआ ही आ रहा है। अब यहाँ पे मैंने काफ़ी बार लोगों को समझाया कि हमारा एक ओपनिंग शॉट जो होता है वो काफ़ी एक ग्रैंड, काफ़ी एक बड़ा वाइड एंगल शॉट हमारा होना चाहिए, ताकि लोगों को महसूस हो कि वो किस जगह पे है। अब ये जो लोकेशन है, ये लोकेशन मुझे पता है कि ये नहर के पास एक पुल है हमारे शहर में ही, वो काफ़ी अच्छी नहर भी हमें दिखाई देती है। तो इन्होंने उसको काफ़ी वाइड एंगल पे शॉट ना करके काफ़ी बड़ी एक गलती सी करी। तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, अब किसी भी तरीके से गूगल से या यूट्यूब से कहीं से भी एक फुटेज हम ले लेते हैं जहाँ पे नहर का एक वाइड एंगल सा शॉट हमें देखने को मिले। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से सिर्फ दो सेकंड का पार्ट हमें कट करना है और उसके बाद हम सिंपली बाकी की जो हमारी क्लिप्स है उसको ड्रैग करके आगे छोड़ देंगे। अब यहाँ पे देखो लोग क्या गलतियाँ करते हैं कि हाँ तीन शॉट हमने ले रखे अलग अलग एंगल से, कि एक आगे से चलते हुए का ले लिया, एक साइड में से, एक पीछे से, तो देखो भैया मल्टी एंगल शॉट हो गया। तो ऐसा नहीं होता। इसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि जहाँ पे आपका पहला शॉट शुरू हो रहा है, आगे का शॉट जहाँ शुरू हो रहा है और जहाँ पे वो ख़त्म होता है, बैक साइड से आपका करेक्टर जो है उसी पोजीशन में होना चाहिए। अब जैसे देखो यहाँ इस शॉट के अंदर हमारे करेक्टर जैसे आगे से शॉट लिया तो उसमें पैर वो मारते हुए आगे की तरफ जा रहे हैं, तो पीछे से अगर हम शॉट ले उसमें वो पूरा शॉट ना आए कि पैर मारते हुए नज़र ही नहीं आ रहा, तो वो कंटिन्यूटी नहीं बनती हमारी। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, टाइमलाइन में थोड़ा सा जूम करेंगे और जहाँ से बैक साइड से हमने ये पैर मारते हुए का शॉट लिया है, जैसे आगे से हमारा शॉट आ रहा है ये यहाँ तक, तो पैर जो हमारे पीछे से है उसको हम पीछे की तरफ तक ही रखेंगे सामने वाली क्लिप में, और जो हमारा बैक साइड से शॉट है उसमें हम कोशिश करेंगे कि हम जहाँ पे हमारा पैर पीछे ही हो वहाँ से हम इस शॉट को कट कर सके। अब आगे वाले शॉट में देखो हमारे करेक्टर का पैर जो है पीछे की तरफ है, पैर वो मारने वाला है, आगे पैर जाने वाला है, और पीछे से हमने शॉट लिया जिसमें भी सेम उसी जगह पे हमने कट लगाया जहाँ पे करेक्टर का पैर पीछे ही था। तो ये जो कट है ना, कट बिल्कुल स्मूथ जब होगा तो आपकी वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक चलेगी। तो इस तरीके से देखो आपका करेक्टर कहीं पर रुका हुआ नज़र नहीं आ रहा है, कहीं पे ऐसा नहीं हो रहा है कि वो रुक रहा है फिर बैक एंगल से शॉट आ रहा है और वो फिर दोबारा चलना शुरू कर रहा है। यहाँ पे एक हमारा ड्रोन शॉट आया जिसमें नदी के ऊपर से कैमरा ऐसे घूम रहा है, घूम रहा है। उसके बाद देखो ऐसा नहीं हुआ कि करेक्टर स्टिल था फिर चलना शुरू किया, जैसे ही कैमरा हमारा ड्रोन का घूम रहा है ऊपर से, वहीं पे नीचे से हमारा करेक्टर चलना शुरू किया। कैमरा हमारा हमेशा मोशन में ही रहा है, यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा कहीं पे कट हमें नज़र नहीं आया कि जहाँ पे हमारा कैरेक्टर जो है रुका हुआ हमें नज़र आए। इसी वजह से हमारी जो वीडियो है स्मूथ नज़र आती है। काफ़ी लोग यही गलती करते हैं कि वो करेक्टर को रोक देते हैं, चलते हैं, फिर वो कट वो ठीक से लगा नहीं पाते। तो कट जितना जूम करके आप करेक्टर को चलता हुआ ही दिखाओगे उतना ही स्मूथ कट आपका नज़र आएगा। अब देखो ये पूरा शॉट आप एक बार देख लो, ये हमारा कैमरा एंगल चल रहा है, मूव हो रहा है लेफ्ट टू राइट, और साथ ही साथ में फिर हमारा करेक्टर भी चलता हुआ नजर आ रहा है तीनों ही शॉट्स के अंदर। पहले क्लोजअप आया, फिर थोड़ा वाइड एंगल से हमारा शॉट आया, फिर उसके बाद हमारा बैक साइड से शॉट आया, और उसमें भी पैरों का जो कट था वो हमारा दोनों शॉट्स के अंदर सेम ही रहा।
अब ये जो वन टू थ्री स्टार्ट आया, इस पार्ट को हम कट कर देंगे बहुत अच्छे से। ऐसा नहीं कि स्टार्ट भी हम इसमें रख दिया या स्टार्ट के बाद थोड़ा सा गैप आ रहा है फिर वो चलना शुरू कर रहा है, तो जो थोड़ा सा गैप है वो भी हम डिलीट कर देंगे साथ के साथ। अब देखो भागने के शॉट्स तो हमारे यहाँ पे पूरा लंबे से है कि वो पीछे से भागता हुआ आ रहा है, लेकिन पीछे से वो भागता हुआ आ रहा है उसमें क्या हो रहा है, दो चीज़ें हो रही है। एक तो ये कि हमारी वीडियो की जो टाइमलाइन है वो लंबी होती जा रही है कि हम वीडियो के पार्ट को बहुत लंबा खींच रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। इतना लंबा हमें स्टार्टिंग में, अगर आप छोटे क्रिएटर हैं तो हमें इतनी लंबी सस्पेंस नहीं खींचनी चाहिए अपने ओपनिंग शॉट्स के लिए। तो हम ये भागते हुए की ड्यूरेशन को भी थोड़ा सा कम कर देंगे। अब जैसे यहाँ पे हमारा करेक्टर देखो, इन्होंने एक शॉट लिया कि करेक्टर रुका, थका, सांस ली, भागता हुआ आ रहा है, फिर वो दोबारा जा रहा है उसके पास। यहाँ पे लोग ये सेम गलतियाँ करते हैं कि पहले तो इतनी इंपॉर्टेंट बात थी कि वो भागता हुआ आ रहा है, फिर उसके बाद वो रुक गया, सांस ले रहा है, फिर उसके बाद वो चलता हुआ जा रहा है आराम से कि यार मैं जाके बात करता हूँ। अगर शॉट की अर्जेंसी हमारी उतनी ज़्यादा है कि बहुत ज़रूरी बात उसको करनी है तो पूरे ही शॉट के अंदर उसको भागते हुए हमें दिखाना पड़ेगा, वरना हम क्या कर सकते हैं, ये बीच का जो चलते हुए का पार्ट था इसको हम कट कर सकते हैं।
विशाल यार तू तीन चार दिनों से कहाँ था यार? तुझे पता भी है तीन चार दिनों में क्या हो गया?
नहीं यार मुझे नहीं पता क्या हो गया, पर तीन चार दिन से मेरे साथ कुछ ठीक नहीं हो रहा यार।
अब देखो यहाँ पे डायलॉग्स के अंदर भी गलती है कि एक ही लाइन को बार बार रिपीट किया जा रहा है कि तीन चार दिन से क्या हो रहा है, तीन चार दिन से ये हो रहा है, मेरे साथ ठीक नहीं हो रहा, और तीन चार दिन से ट्विंकल ठीक नहीं है, तीन चार दिन से ट्विंकल मेरे साथ है। ये जो तीन चार दिन वाला गैप है, ये जो बार बार रिपीट हो रहा है फ्रेज, ये वीडियो में अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगता, स्पेशली जब हम एक स्टोरी को कन्वे करने की ट्राई कर रहे हो। तो वहाँ पे क्या करना है बेसिकली, अब यहाँ पे मैंने क्या किया है कि ये सारे बीच के जो तीन चार दिन वाले पार्ट्स हैं इनमें से सिर्फ पहला डायलॉग रखा कि तीन चार दिन से कहाँ है तू, और उसके बाद हम, हमने डायलॉग रख दिया कि ट्विंकल तीन चार दिन से ठीक से बर्ताव नहीं कर रही है। तो एक ही लाइन पाँच बार बोलने का कोई मतलब नहीं बनता, तो इसलिए हम एक बार एक लड़का बोलेगा, दूसरी बार दूसरा लड़का बोलेगा और बात खत्म। और यहाँ पे दूसरी चीज़ देखो, जैसे इन्होंने सामने से एक ही फ्रेम के अंदर शॉट लिया है तो वहाँ पे हम क्या करेंगे कि पहले करेक्टर का जो डायलॉग है उसने बोला कि तीन चार दिन से क्या हो रहा है, वहाँ पे फिर हम कट लगा के जो गैप था गैप डिलीट करेंगे और जो दूसरे लड़के का डायलॉग है उसके लिए हम फ्रेम को थोड़ा सा जूम इन कर देंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ और, जैसे इन्होंने ओवर द शोल्डर शॉट लिया 180 डिग्री रूल, 180 रूल तो इन्होंने बिल्कुल ठीक शॉट लिया कि एक बार इस कंधे से दूसरी बार दूसरे के उसी साइड के कंधे से। लेकिन यहाँ पे अब जैसे क्या होता है कि लोगों को ये होता है कि एक्सप्रेशंस कैसे हम रिकॉर्ड करें इसमें, तो बेसिकली जैसे देखो यहाँ पे ये डायलॉग है जो
डेथ हो चुकी है।
यहाँ पे डायलॉग है कि ट्विंकल की तो तीन चार दिन पहले और बीच में छोटा सा गैप लड़के ने बोलते हुए लिया कि डेथ हो चुकी है। तो यहाँ पे ये जो छोटा सा गैप था इसको हम डिलीट करेंगे और जो डेथ हो चुकी है वहाँ पे हम दूसरे करेक्टर का एक्सप्रेशन डालेंगे। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो डायलॉग है, डायलॉग पहले लड़के का चल रहा है लेकिन फेस हमारा नज़र आ रहा है दूसरे लड़के का। तो इसी तरीके से आपको सारे कट्स लगाने हैं अपने डायलॉग्स के अंदर। पहले सारे कट्स हम लगा देंगे डायलॉग्स के, ताकि हमारी जो वीडियो है उसका एक फ्लो बन जाए कि करेक्टर्स के डायलॉग स्मूथली चल रहे हैं।
उसके बाद हम बाकी की चीज़ें करेंगे, जैसे अब हम लगाएंगे यहाँ पे सबसे पहले बैकग्राउंड म्यूज़िक। देखो किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा डुम डड़ाक डिचुम डिचुम वाले साउंड इफेक्ट्स हम नहीं लगाएंगे। साउंड इफेक्ट्स आपको एक्चुअल में बाद में लगाने चाहिए, पहले आपको लगाना चाहिए आपका बैकग्राउंड म्यूज़िक। म्यूज़िक की वजह से ही आपकी वीडियो के अंदर फील आती है, साउंड इफेक्ट्स की वजह से नहीं आती। तो हम पहले बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाएंगे। अब इसके अंदर जहाँ से हमारा जो बैकग्राउंड म्यूज़िक का जो पीक शुरू हुआ था कि जहाँ पे हमारा हॉरर वाला थोड़ा सा सस्पेंस जो है म्यूज़िक के अंदर ज़्यादा है, वहीं से हम ड्रैग करके यूज़ करेंगे। ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग से ही हमें यूज़ करना पड़ेगा। म्यूज़िक को आप कट कर सकते हैं। अभी आगे इसको ब्लेंड करना भी मैं सिखाऊंगा कि कैसे साउंड इफेक्ट्स को या म्यूज़िक को कैसे कट करके बीच में से ब्लेंड करके अपनी वीडियो का इम्पैक्ट अच्छा करते हैं। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारी सबसे बड़ी चीज़ है कि लोग म्यूज़िक को ना उसी तरीके से छोड़ देते हैं डायलॉग्स के ऊपर। अब देखो जहाँ पर भी आपका डायलॉग शुरू होता है, जितना आपके डायलॉग्स हैं उस डायलॉग के बीच में आपको बैकग्राउंड म्यूजिक के ऊपर कट लगाना है और म्यूजिक की वॉल्यूम को हम कम कर देंगे। आधे से ज़्यादा तो हमें कम करना ही पड़ेगा ताकि जो हमारे डायलॉग्स की आवाज़ है वो आवाज़ हमारी क्लियर आ सके और बिल्कुल म्यूज़िक हटा नहीं देंगे क्योंकि म्यूज़िक की वजह से ही फील आएगी। जहाँ जहाँ पे हल्का हल्का सा गैप आपके डायलॉग्स में हो वहाँ पे हम म्यूज़िक की वॉल्यूम को ज़्यादा कर देंगे और जहाँ पे आपके डायलॉग्स की वॉल्यूम ज़्यादा हो वहाँ पे हम म्यूज़िक की वॉल्यूम को कम कर देंगे। अब यहाँ पे देखो दूसरी चीज़ क्या होती है कि हमारा सीन जब यहाँ पे एक ख़त्म हो रहा है तो उसका भी तो हमें दूर से शॉट दिखाना पड़ेगा, एक वाइड एंगल शॉट, चाहे एक सेकंड का दो सेकंड का शॉट हम दिखाएं तो वो शॉट भी तो हमको यहाँ दिखाना पड़ेगा। अब जैसे इन्होंने दिखाया कि ये फ्लैशबैक में जा रहे हैं तो हम वीडियो में से कोई एक दो तीन शॉट्स ले लेते हैं जहाँ पे वो लड़की के साथ घूम रहे हैं, जिस चीज़ को वो यहाँ पे याद कर रहे हैं, तो वो शॉट्स हम यहाँ पे लगा देंगे। और लास्ट में फिर एक ओपनिंग शॉट जो हमने लिया था नदी के ऊपर का, वही शॉट हम यहाँ पे दोबारा से यूज़ कर सकते हैं, या उसका थोड़ा सा हम एक ट्रांजिशन की तरह भी ले सकते हैं। जैसे नदी यहाँ पे घूम रही है तो इसको हम अगले शॉट के ट्रांजिशन के लिए भी यूज़ कर पाएंगे। अब यहाँ पे देखो हम छोटे छोटे साउंड इफेक्ट्स भी लगाएंगे, उसकी चिंता नहीं है कि वो डुडुम डुडुम वो सब हम नहीं लगाएंगे, लेकिन हम एक्चुअल में अच्छे साउंड इफेक्ट्स कैसे लगा सकते हैं वो मैं आपको सिखाता हूँ। अब अब वही चीज़ है कि यूट्यूब पे ही आपको फ्री साउंड इफेक्ट्स भी बहुत मिल जाएंगे या गूगल पे आपको मिल जाएंगे, आप वो सर्च कर सकते हैं। और इनमें से जैसे अभी मैं यहाँ से देख लेता हूँ, अब जैसे यहाँ पे ये लड़का भागते हुए का शॉट है इसका कि ये भागते हुए आ रहा है, भागते हुए में जो वहाँ की हवा भी थी, वो पैरों के नीचे मिट्टी भी थी, पत्थर भी थी, हर चीज़ का शोर आपकी वीडियो के अंदर वो कैप्चर हो गया होगा। तो अगर आपको वो वाले साउंड अच्छे नहीं लग रहे हैं और आप चाहते हैं कि यहाँ पे आप साउंड इफेक्ट्स लगाएं, वो भी आप कर सकते हो और मैं हमेशा सलाह भी उसी की देता हूँ। जो इसकी वीडियो की क्लिप्स की जो आवाज़ थी वो हम यहाँ पे म्यूट कर देंगे या फिर काफ़ी कम कर देंगे और इसके पीछे हम एक गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि गाय रनिंग ब्रीथिंग साउंड, वो भी आपको मिल जाएगी और उस तरीके के साउंड्स को आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ये बेसिकली हमारे एस एफ एक्स होते हैं और इन्हीं की मदद से हमारी वीडियोस के अंदर ना छोटी सी वो जो परफेक्शन होती है वो आती है। लेकिन यहीं पे अगर हम टिंग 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 लगा देते हैं तो वो हमारा कभी भी हॉरर फिल्म वाली फील ना आती।
अब देखो ये जो सांस लेते हुए का साउंड इफेक्ट हमने यहाँ पे लगाया है, ऐसा नहीं है कि जहाँ पे सिर्फ भागते हुए का सीन है वहीं तक हमें इसको रखना है, इसको हम थोड़ा सा आगे की तरफ भी रखेंगे ताकि जब वो बोल रहे इंसान, कोई भागता हुआ आया है और आपके साथ बात कर रहा है, उसकी सांस तो तब भी फूल ही रही होती है, तो वो सांस लेते हुए का साउंड इफेक्ट भी हमको यहाँ पे यूज़ करना है थोड़ा आगे तक। फिर आगे चल के धीरे धीरे आप उसको ख़त्म कर सकते हैं। ये इसको धीरे धीरे ख़त्म करने के लिए भी सिंपली वही की फ्रेम्स में जाओ और वॉल्यूम को आगे की तरफ आके आप कम कर दो, तो वॉल्यूम जो है आपके साउंड की एकदम ऐसे जाते हुए एकदम नीचे की तरफ हो जाएगी। अब यहाँ पे देखो जैसे एक बिग रिवील हुआ कि यार क्या अगर तू सच बोल रहा है तो फिर मैं किसके साथ था, उसकी मौत हो चुकी है, जो भी ये डायलॉग है यहाँ पे एक बिग रिवील हुआ है, तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जो हमारा इम्पैक्ट है वो वीडियो के अंदर और अच्छा बने। तो यहाँ पे हम डुडुम वो सब नहीं लगाएंगे क्योंकि वो बिल्कुल भी PROFESSIONAL नहीं लगते, तो हम कुछ इस तरीके के सस्पेंस वाले ही साउंड इफेक्ट्स लगाएंगे। अब लेकिन इसमें देखो सबसे बड़ी गलती क्या होती है, अब साउंड इफेक्ट है हमारा तीन चार सेकेंड का, ये तीन चार सेकंड का हमारा साउंड इफेक्ट है, लेकिन जो हमारा टाइम गैप है वो मुश्किल से आधा सेकंड का ही है। आधा सेकंड के अंदर अब हम तीन चार सेकंड का ये साउंड इफेक्ट हम कैसे फिट करें, तो वहाँ पे बेसिकली हम क्या करेंगे, साउंड इफेक्ट्स को बीच में से कट करेंगे। साउंड इफेक्ट क्या है, बेसिकली हल्का सा शुरू होता है, ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है। तो ये जो ऊपर जाके पीक आ रही है, ये पीक हमें चाहिए ताकि यूम, ये क्या हुआ, जो यूम का ये जो ऊपर की पीक है साउंड इफेक्ट की, ये पीक हमें चाहिए। ये साउंड इफेक्ट को हम यहाँ से बीच में से कट कर देंगे और फिर दोनों क्लिप्स को हम आगे की तरफ जोड़ देंगे, तो साउंड इफेक्ट जो है हमारा जल्दी ख़त्म हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारी ड्यूरेशन के साथ ये एकदम फिट बैठ जाएगा। अब देखो बारी आ जाती है हमारी कलर ग्रेडिंग की। कलर ग्रेडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारी वीडियो के लिए, स्पेशली जैसे ये हॉन्टेड वीडियो ये बनाना चाह रहे थे, हॉन्टेड कॉमेडी है, तो यहाँ पे हमारा जो हॉन्टेड की एक लुक है वो आनी बहुत ज़रूरी है। अब जैसे इन्होंने एडिट करा, वहाँ पे कलर ग्रेडिंग जो है इनके दिन की लुक पूरी ब्राइट है, एकदम सनी है, थोड़ा सा वो फन वाली वाइब होती है, तो यहाँ पे वो फन वाली वाइब है नहीं। म्यूज़िक इन्होंने वही साउंड हॉरर वाला लगाया, ड्रामा वाला है, लेकिन वाइब जो है हमारी वीडियो की वो फन वाली है, तो उसको हम चेंज करेंगे कलर ग्रेडिंग में। कलर ग्रेडिंग देखो हमारी हॉरर वाली फिल्म की थोड़ी सी हमारी डार्क की तरफ करनी पड़ेगी। इसके लिए मैंने काफ़ी सारे प्रीसेट्स भी बना रखे हैं, प्लगइन्स हैं हमारे खुद के सत्तर तरीके के कलर ग्रेडिंग के प्रीसेट्स हैं मेरी वेबसाइट पे, वो आप जाके देख सकते हैं। उसके अंदर बहुत सारे ऑडियो प्लगइन्स भी हैं और बहुत सारे वीडियोस के लिए भी अलग-अलग तरीके के इफेक्ट्स हैं। कलर ग्रेडिंग के साथ वीडियो इफेक्ट्स और साथ ही साथ में ऑडियो को साफ़ करने के लिए भी छः प्लगइन्स उसमें दे रखे हैं, तो वो आप ले सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट पे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पे मैं जाऊँगा, जैसे देखो इनके ऊपर मैं एडजस्टमेंट लेयर बना देता हूँ एक, और कलर ग्रेडिंग मैं यहाँ पे करनी शुरू कर देता हूँ। कलर ग्रेडिंग में देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आप शेडोज़ को हम कम की तरफ ला सकते हैं, एक्सपोजर भी थोड़ा सा कम कर सकते हैं। देखो इन्होंने शूट जो कर रखा है वो काफ़ी ज़्यादा ना ओवर एक्सपोज था, तो उसके चक्कर में हम इसका एक्सपोजर भी थोड़ा सा कम रखेंगे। अब देखो लुक जो है हमारी थोड़ी अच्छी बेटर लुक बनती जा रही है। अगर मैं बिफोर और आफ्टर दिखाऊंगा आपको तो उसमें काफ़ी फ़र्क आपको नज़र आएगा। तो यहाँ पे हम कर्व को भी कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ से कर देंगे ताकि जो वीडियो का डार्क पार्ट है वो और ज़्यादा डार्क हो जाए और हमारी वीडियो की लुक जो है थोड़ी सी इंटेंस होती जाए। तो ये जो फ़र्क है काफ़ी ज़्यादा आपको नज़र आ रहा होगा इस तरीके से। देखो ये मैंने एक पार्ट एडिट करा है, इसी तरीके से आप पूरी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। अब मैं पूरी वीडियो एडिट करना सिखाने लगूंगा तो वो करीब पाँच छः घंटे की वीडियो बन जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसा कोई पाँच छः घंटे का कोर्स देखना तो वो आप ज़रूर बता सकते हैं, हम बनाएंगे। आप चैनल को उसके लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। इसी के साथ हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।